गुड इवनिंग दोस्तों, विजय क्लास में आपका स्वागत है। और आज हम एक नए चैप्टर सूचर मटेरियल और सूचर पैटर्न के बारे में विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो देखते हैं सूचर होता क्या है और सूचर का यूज क्या है और किस टाइप का सूचर होना चाहिए। तो दोस्तों, घाव के जो भी आप इंसिजन लगाते हैं, कोई भी कट लगाते हैं या अगर कहीं घाव हो जाता है तो घाव के जो दोनों तरफ के जो किनारे हैं उन दोनों तरफ के किनारों को पास लाने के लिए, उनको जो आपस में जोड़ने के लिए जो प्रोसेस काम में लिया जाता है उसको बोलते हैं सूचरिंग। और जो मटेरियल काम में ले, लिया जाता है उसको बोलते हैं सूचर मटेरियल। ठीक है, जो मटेरियल काम में लेता है वो सूचर मटेरियल होता है। और जो प्रोसेस होती है घाव के किनारों के एक दूसरे के आपस में पास में लाने की, उनको आपस में मिलाने की जो क्रिया होती है, प्रक्रिया जो होती है, उस प्रक्रिया को बोलते हैं अपन, प्रक्रिया जो होती है दोस्तों, इस प्रक्रिया को अपन बोलते हैं, प्रक्रिया को अपन बोलेंगे सूचरिंग, सूचरिंग, ओके। और जो मटेरियल काम में लिया जाता है उसको बोलेंगे अपन सूचर मटेरियल। और देखिए, एक सूचर मटेरियल, एक आइडियल, एक आदर्श सूचर मटेरियल के क्या-क्या गुण होने चाहिए, कैसा सूचर मटेरियल। एक तो ऐसा सूचर मटेरियल उपलब्ध हो जो अपने को आसानी से उपलब्ध हो जाए, दूसरा सस्ता मिले अपने को, तीसरा उसके साइड कम से कम हो, मतलब उसके एक तो जो है वो कोई तरह का इन्फेक्शन या कोई तरह की कैपिलरी एक्शन नहीं करे, टिश्यू को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाए, काफ़ी ज़्यादा तीखा नहीं हो, अगर तीखा होगा तो घाव को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा, ऊतक को नुकसान पहुंचाएगा। इस तरह से नॉन कैपिलरी एक्शन होना चाहिए। नॉन कैपिलरी, कैपिलरी एक्शन का मतलब होता है कि जैसे एक पतली अगर जैसे कोई ट्यूब होती है बारीक सी, जिसमें माइन्यूट सा छेद होता है, उसको अगर पानी में डालोगे तो उसमें पानी सक हो जाएगा, वो कैपिलरी एक्शन होता है। ठीक है, तो अगर इसमें भी हल्का फुल्का जैसे माइन्यूट जो है गैप अगर रहता है तो ये जो आ, जो घाव है उसके किनारों पर लगेगा तो यहाँ से ब्लड या कोई भी एक्सुडेट जो है वो इसके अंदर चला जाएगा, अंदर चला जाएगा तो इसमें ये भी एक इन्फेक्शन का सोर्स हो जाएगा। तो नॉन कैपिलरी होना चाहिए। तो आइडियल सूचर मटेरियल जो होता है वो नॉन कैपिलरी, अगर कैपिलरी होगा तो ये कैपिलरी, ये, ये कैपिलरी है, कैपिलरी का मतलब होता है छेद, छिद्र युक्त ऐसे। आगे इस कैपिलरी में क्या है कि घाव के आसपास से जो है ब्लड वगैरह या फिर एक्सुडेट जो है वो इसके अंदर चला जाएगा, इसके अंदर चला जाएगा तो इसके अंदर भी यहाँ पर भी जो है इन्फेक्शन का सोर्स हो जाएगा, तो ये खुद ही इन्फेक्शन काज कर देगा। तो ये नॉन कैपिलरी एक्शन होना चाहिए, इसका नॉन कैपिलरी होना चाहिए ये, ओके। फिर इस धागे की मजबूती अच्छी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने गांठ लगाई और गांठ लगाते ही आपने खींचा खींचते वो टूट गया। तो इसकी स्ट्रेंथ जो है, सूचर मेटल की जो स्ट्रेंथ है वो भी सही होनी चाहिए, अच्छा इलास्टिक होना चाहिए, ऐसे नहीं बहुत ज़्यादा इलास्टिक भी नहीं होना चाहिए कि ज़्यादा ही खिंच जाए, ठीक है। तो एक प्रॉपर इसकी स्ट्रेंथ होनी चाहिए, बहुत गुड टेंसाइल स्ट्रेंथ, मतलब खिंचाव क्षमता जो है उसकी, खिंचाव क्षमता ये जिसको खिंचाव को झेलने की जो क्षमता है वो भी अच्छी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि वो धागा जो है आपको खिंचाव करते ही टूट जाए, ठीक है। और उसकी नोट सिक्योरिटी, एक ऐसा धागा हो जो उसमें जो गांठ लगाए अपन तो गांठ खुले नहीं। जैसे अपन कई बार आ, जो अपने धागा आता है नायलॉन का जो धागा आता है, जो नायलॉन का धागा जो होता है वो काफ़ी तीखा धागा होता है, उससे काफ़ी ज़्यादा टिश्यू डैमेज होता है, काफ़ी ज़्यादा टिश्यू डैमेज होता है अपने नायलॉन के धागे से। इसके अलावा जो कॉटन वाला जो धागा होता है उसमें जो गांठ लगाते हैं वो गांठ क्या है कि आसानी से खुल सकती है। तो ऐसी गांठ नहीं हो, ऐसा धागा नहीं हो कि जिसमें जो गांठ अपन लगाए तो गांठ जो है आसानी से नहीं खुले। तो दोस्तों अच्छी तरह से गांठ लग जाए ऐसा धागा अपन चुने, सस्ता हो, इजीली उपलब्ध हो और उसकी कोई नॉन कैपिलरी एक्शन हो उसके अंदर और कोई एलर्जी वगैरह कोज नहीं करे। और तीसरी चीज ये है, इंपॉर्टेंट चीज है कि उसमें गांठ जो है वो आसानी से लग जाए दोस्तों। तो ये एक आइडियल सूचर मटेरियल की कैरेक्टरिस्टिक है। फिर दोस्तों सूचर मटेरियल को अपन ने दो तरह से डिवाइड किया गया है, एक है एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल और एक होते हैं non absorbable suture material. Absorbable suture material का मतलब है कि एक बार आपने इनको लगा दिया तो आपको इनको हटाने की आवश्यकता नहीं, ये शरीर के अंदर खुद ब खुद जो है शरीर के जो एंजाइम्स हैं, शरीर के अंदर एंजाइम एक्शन होकर के ये खुद ब खुद गल जाते हैं, शरीर के अंदर एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। तो इनको आपको हटाने की या खोलने की आवश्यकता नहीं पड़ती। एक होते हैं दोस्तों non absorbable suture. Non absorbable suture हैं, ये अंदर गलते नहीं है अपन को। पहली बात तो ये है कि नॉन एब्जॉर्बेबल जो सूचर होते हैं इनको अपन बॉडी के टिश्यू के अंदर नहीं लगाते, मुख्यतः कहाँ पर लगते हैं दोस्तों, स्किन के ऊपर लगते हैं। मोस्टली कहाँ पर लगते हैं, स्किन के ऊपर लगते हैं। और ये जो एब्जॉर्बेबल सूचर लगते हैं ये आंतरिक आंतरिक ऊतकों पर लगते हैं, ठीक है। तो नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल जो है वो एब्जॉर्ब नहीं होता और ये मोस्टली लगाते हैं कहाँ पर, स्किन के ऊपर, बाहरी सरफेस के ऊपर लगाते हैं। तो एब्जॉर्ब होगा नहीं तो आप इसको हटाना पड़ेगा, आपको खुद को हटाना पड़ेगा। आठ या दस दिन के बाद में जब घाव भर जाता है तो इसको आपको हटाना पड़ेगा। एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल को आपको हटाने की आवश्यकता नहीं, ये बॉडी के अंदर ही रखते हैं और ये ऑटोमेटिक बॉडी में डाइजेस्ट कर लिए जाते हैं। एंजाइमेटिक रिएक्शन होती है, एंजाइमेटिक रिएक्शन से ये जो है डाइजेस्ट कर लिए जाते हैं। ओके, अब नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल जो होते हैं वो अपने पास कौन कौन से होते हैं, एक तो इंपॉर्टेंट होता है आपका सिल्क होता है, एक कॉटन होता है, अम्बिलिकल टेप। अम्बिलिकल टेप कुछ नहीं होता, जो फीता आता है जो पहले के जमाने में चोटी के अंदर डालती थी लेडीजें, जो फीता जो होता था वही अम्बिलिकल टेप जिसको बोलते हैं। लाइलिन का धागा हो सकता है, नायलॉन का धागा हो सकता है, स्टेनलेस स्टील का, स्टेनलेस स्टील का तार, ये स्टेनलेस स्टील का तार आता है, पतला तार आता है स्टील का, ये काफी अच्छी नोट सिक्योरिटी होती है, बहुत मजबूत होता है, इसकी स्ट्रेंथ पावर जो है काफी अच्छी होती है, बहुत अच्छी स्ट्रेंथ पावर होती है इसकी स्टेनलेस स्टील की। वो ज़्यादा आजकल कॉमन, काफ़ी कॉमन यूज में लिया जा रहा है। इसके अलावा पॉलिस्टर है, पॉलीएथिलीन है और पॉलीप्रोपाइलिन है। तो ये जो सूचर मटेरियल है ये आपके कौन से suture material, non absorbable. Exam में सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, निम्न में से एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है, निम्न नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है। ऑप्शन आपको दे दिया जाता है, केवल आपको उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा दोस्तों। बहुत ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट उसके अंदर बहुत ज़्यादा खतरनाक क्वेश्चन आता नहीं है, केवल सिंपल सिंपल यहीं से सीधा सीधा क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है दोस्तों। एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल जो होता है, एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल आपको बताया कि आंतरिक ऊतकों पर लगाए जाते हैं और ये शरीर के अंदर एंजाइमेटिक रिएक्शन से डाइजेशन हो जाता है इनका, लाइसोजाइम जो है वो खत्म कर देता है इनको। तो ये एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल में सबसे इंपॉर्टेंट रहता है अपना कैटगट। दोस्तों ये कैटगट जो होती है, जो कैटगट जो होती है दोस्तों, ये कैटगट जो भेड़ की जो आ, भेड़ की आंत। अब दोस्तों कई लोग जो है कैट से मतलब बिल्ली समझ लेते हैं और बिल्ली की आंत कर देते हैं कि बिल्ली की आंत, वहां पर ऑप्शन में रहता है बिल्ली की आंत से प्राप्त होता है। नहीं दोस्तों, ये जो कैटगट होता है ये भेड़ की आंत से प्राप्त होता है, ये भेड़ की आंत से प्राप्त होता है दोस्तों। कैटगट जो होता है भेड़ की आंत से, न कि कैट की आंत से है। यहाँ पर कैटगट देखते ही उसमें ऑप्शन आता है कैटगट प्राप्त होता है बिल्ली की आंत से, कुत्ते की आंत से, भेड़ की आंत से, गाय की आंत से। तो दोस्तों ये होता है भेड़ की आंत से प्राप्त किया जाता है, न कि बिल्ली की आंत से प्राप्त किया जाता है। तो इसको बिल्कुल थोड़ा सा मेमोराइज रखें कि ये कैट की आंत से नहीं प्राप्त होता, ये भेड़ की आंत से प्राप्त होता है ये अपने को। अब ये कैट गट होता है तो ये यहाँ से प्राप्त होता है, प्रोटीनियस नेचर, प्रोटीन प्रकृति का होता है ये, और इसका ट्रीटमेंट किया जाता है क्रोमिक एसिड से दोस्तों, क्रोमिक एसिड से, क्रोमिक एसिड से। तो क्रोमिक एसिड से इसका ट्रीटमेंट करके और इसकी जो कैपेसिटी जो है, इसका एब्जॉर्प्शन टाइम जो है, अगर ये सीधा कैटगट आपने यूज लिया तो वो जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है शरीर के अंदर। तो इसको क्रोमिक एसिड से ट्रीटमेंट करते हैं इसका, तो ये क्रोमिक कैटगट बन जाता है दोस्तों, chromic catgut, chromic catgut, chromic catgut बन जाता है दोस्तों। तो क्रोमिक कैटगट जो बन गया तो ये जो है इसके एब्जॉर्प्शन टाइम जो है वो ज़्यादा हो जाता है। अगर सीधा सिंपल आपने कैटगट काम में लिया है तो जो है ये पाँच से दस दिन के अंदर जो है डाइजेस्ट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। अभी आपका घाव भरा ही नहीं है तो आपका घाव भरने के लिए चाहिए कि कैटगट ज़्यादा दिन तक वहां पर बना रहे, तो फिर आपको काम में लेना पड़ेगा क्रोमिक कैटगट है, तो इसको क्रोमिक एसिड से आपको ट्रीटमेंट देना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा क्रोमिक कैटगट। इसकी जो एब्जॉर्प्शन टाइम है ये पंद्रह से लेकर के चालीस दिन तक रहती है, ठीक है। तो इस ग्रेड होती है ए बी सी और डी। तो इस तरह से जो है ए ग्रेड वाला जो होता है वो जल्दी है, प्ले एक तो प्लेन कैटगट हो जाता है, तो होता है प्लेन कैटगट, ये प्लेन कैटगट होता है। तो प्लेन कैटगट जो होता है वो काफी जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है, पांच दिन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है।
तो इसकी स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, इसका एब्जॉर्प्शन टाइम बढ़ाने के लिए इसको क्रोमिक एसिड से ट्रीटमेंट देते हैं तो बन जाता है क्रोमिक कैटगट। अब क्रोमिक कैटगट में भी ए नम, ए, ए टाइप का होता है, बी टाइप का होता है, सी टाइप का होता है। तो ये स्ट्रेंथ बढ़ती जाती है, इसका एब्जॉर्प्शन टाइम जो है उस कितने समय में ये गल जाएगा वो टाइम बढ़ता जाएगा। जैसे जितना ज़्यादा ये होता जाएगा, क्रोमिक एसिड का जितना ज़्यादा उसमें रोल रहेगा उतना ज़्यादा इसकी स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी। तो ये होता है कैटगट। तो कैटगट आपको पता होना चाहिए कि प्राप्त होता है कहाँ से दोस्तों, भेड़ की आंत से ये प्राप्त होता है। और इसकी स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए इसको ट्रीटमेंट किया जाता है किससे, क्रोमिक एसिड से। और क्रोमिक एसिड से ट्रीटमेंट करने के बाद ये बन जाता है क्रोमिक कैटगट। अब ये जो धागे जो होते हैं, कोई भी जो धागे होते हैं इसमें नंबरिंग होती है दोस्तों, तो नंबरिंग जरूर आपको याद रखनी चाहिए। तो नंबरिंग के लिए आपको मैं बताऊं, जो नंबरिंग जो होती है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पर जो नंबरिंग जो होती है, ये जो कोई भी जो धागा होता है एब्जॉर्प्शन सूचर मेटल जो होता है कैटगट, ये जीरो नंबर का, फिर अगर आप एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, इस तरह से अगर इस तरफ बढ़ते जाओगे तो इसकी जो मोटाई जो है वो बढ़ती जाएगी, मोटाई मोटाई बढ़ती जाएगी। और अगर इधर बढ़ते, अगर आप इधर बढ़ोगे, मतलब zero one, zero two, zero three, zero four, अगर इस डायरेक्शन में अगर आप बढ़ते जाओगे तो अगर zero one, sorry one zero two zero, ये आ, इधर जो इधर अगर आप जाते जाओगे, आप ये जीरो से one zero, two zero, three zero, four zero. देखिए अगर कैटगट के पाउच के ऊपर लिखा हुआ है एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, तो चार नंबर का सबसे मोटा होगा, तीन नंबर का उससे पतला होगा, दो नंबर का उससे पतला होगा, एक नंबर का उससे पतला होगा, जीरो नंबर का उससे पतला होगा। इधर आप जाओगे तो इधर क्या होगी, उनकी थिकनेस जो है वो मोटाई कम होती जाएगी। अब इस डायरेक्शन में अगर आप जाओगे तो मोटाई जो है उसकी थिकनेस जो है मोटाई कम होती जाएगी, धागे की जो मोटाई जो है वो इधर कम होती जाएगी। तो दोस्तों अगर अब इसमें देखें तो आपको सबसे पतला जो है, सबसे पतला कैटगट जो है वो कौन सा मिलेगा, चार जीरो, ओके, और सबसे मोटा मिलेगा चार नंबर।
तो ये आपको याद होना चाहिए। तो जहां पर पतला अगर आपको चाहिए तो छोटा पतला लेंगे one zero two zero three zero four zero, और आपको मोटा चाहिए तो एक दो नंबर तीन नंबर चार नंबर आप काम में ले सकते हैं। तो अगर इधर बढ़ेंगे तो मोटाई बढ़ती जाएगी, और इधर के नंबर जैसे वन जीरो नंबर का है तो one zero two zero, one zero two zero में मोटा कौन सा होगा, वन जीरो मोटा होगा। टू जीरो और टू में मोटा कौन सा होगा, दो नंबर का मोटा होगा। तो ये आपको जरूर पता होना चाहिए। फिर दोस्तों ये अपन ने देखा कैटगट के बारे में। फिर आता अपने पास में कोलेजन, इसके अलावा आता है कंगारू टेंडोन, फेशियल आटा, पॉलीग्लाइकोलिक एसिड सूचर, पॉलीग्लैक्टन 910 और पॉलीडाइक्सोन। ये सभी सूचर मटेरियल हैं। ये कौन से सूचर मटेरियल हैं दोस्तों? ये सभी एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल के उदाहरण हैं, लेकिन आपके एग्जाम पॉइंट व्यू से जो है इंपॉर्टेंट आपके कैटगट ही रहेगा, ठीक है। पॉलीग्लाइकोलिक एसिड सूचर, पॉलीग्लैक्टोन 910, पॉलीडाइक्सोन, ये सब पॉलीमर हैं किसके? ग्लाइकोलिक एसिड के। ग्लाइकोलिक एसिड का पॉलीमर है। इसमें glycolic acid plus lactic acid का कॉम्बिनेशन होता है पॉलीग्लैक्टोन 910 के अंदर। Glycolic acid, glycolic acid plus lactic acid, ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन रहता है। कॉम्बिनेशन के अंदर काम में आते हैं। नौ अनुपात वन का रेशियो रहता है, ये नौ का रेशियो रहता है और ये वन का रेशियो में रहता है। तो ये पॉलीग्लैक्टन 910 होता है, पॉलीडाइक्सोन होता है। तो ये दोस्तों ये क्या है? एब्जॉर्बेबल सूचर मेथड। अब ये पोली देख करके ही आप डिसाइड मत करना कि पोली यहाँ पर भी है और ये पोली यहाँ पर भी है दोस्तों। तो ये सारे डिराइवेटिव हैं ग्लाइकोलिक एसिड के। तो यहाँ पर आपका ग्लाइकोलिक एसिड, ग्लाइको शब्द आएगा, पॉलीग्लाइकोलिक, पॉलीगैलेक्टोन, पॉलीडाइक्सोन, जबकि ये सिंपल है पॉलीस्टर, पॉलीप्रोपाइलिन, पॉलीएथिलीन। तो ये है नॉन एब्जॉर्बेबल और ये है एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल। आपको इनको उदाहरण जरूर याद होने चाहिए। एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन आता है दोस्तों कि कौन सा जो है वो <clears throat> एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है। सच टाइप क्वेश्चन अगर आप बात करें अपन निम्न में से non absorbable, non absorbable suture material है। Option A cotton, option B stainless steel, option third polyethylene, polyethylene और ऑप्शन चार है ऑल। तो दोस्तों यहाँ पर इसका आंसर जो है non absorbable suture material cotton, stainless steel, polyethylene, सभी के सभी जो है नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल, तो इसमें आंसर चला जाएगा आपका ऑल। इस तरह से सीधा सीधा यहाँ पर क्वेश्चन आता है। तो इस तरह से क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, ऑप्शन यहाँ पर चेंज हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ये दिया जा सकता है आपको, निम्न में से निम्न में से एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है। ऑप्शन पॉलीएथिलीन, पॉलीएथिलीन, पॉलीप्रोपाइलीन, पॉलीडाइक्सोन और ऑल। दोस्तों यहाँ आप देखिए एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल कौन सा, आप सारे में आप कंफ्यूज हो जाएंगे, पॉलीएथिलीन, पॉलीप्रोपाइलीन, पॉलीडाइक्सोन और ऑल। तो इसमें आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। तो यह इसका आंसर, राइट आंसर चला जाएगा पॉलीडाइक्सोन दोस्तों, या पॉलीडाइक्सोन की जगह यहाँ पर ऑप्शन पॉलीगैलेक्टोन भी किया जा सकता था, या पॉलीग्लाइकोलिक एसिड भी किया जा सकता है था, पॉलीग्लाइकोलिक एसिड। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना, आपको बिल्कुल याद रखना है कि जो ग्लाइकोलिक एसिड के जो डिराइवेटिव हैं वो सारे कैसे सूचर मटेरियल हैं, एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल हैं, ठीक है। इसके अलावा जो भी पोली आएंगे वो सारे नॉन एब्जॉर्बेबल आएंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन यहाँ पर अगर ज़्यादा थोड़ा सा कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा तो वो इस तरह का क्वेश्चन यहाँ आपके, आपके पास में आ सकता है एग्जाम में। अब दोस्तों अपन ने अभी देखा, हाँ मैं आपको बता दूं कि ये सारे जो सूचर मटेरियल हैं इनका पूरा बहुत ज़्यादा डिटेल के अंदर प्रीवियस क्लासों के अंदर आपको पूरा का पूरा डिटेल समझाया गया है। ये क्लासें केवल और केवल आपको एक दोबारा पुनः रिवाइज करवाने के लिए आपको करवाई जा रही हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में अगर जाना हो तो आप पहले की क्लासें आप देखिए, उसके अंदर आपको इनको पूरा का पूरा आपको डिटेल मिल जाएगा इनमें। ओके, अब दोस्तों सूचर मेथड, सूचर पैटर्न जो है, सूचरिंग की जो पैटर्न है, पैटर्न है ये सूचर के किस किस तरह से आप टांके लगा सकते हैं। तो सूचर पैटर्न, सूचर पैटर्न दोस्तों मुख्यतः दो होते हैं। कंटिन्यूअस सूचर पैटर्न होता है एक तो, एक तो होता है कंटिन्यूअस सूचर पैटर्न, कंटिन्यूअस, और एक होता है इंटरप्टेड। कंटिन्यूअस पैटर्न होता है एक, और एक होता है इंटरप्टेड। कंटिन्यूअस और इंटरप्टेड में दोस्तों क्या अंतर होता है? कंटिन्यूअस के अंदर क्या होता है कि आपने एक बार निडल डाल दी, ये सूचर लाइन है, ये सूचर लाइन है, आपने एक बार निडल डाल दी यहाँ पर, यहाँ से निकालोगे, यहाँ निकालोगे, यहाँ निकालोगे, इस तरह से आप निकालोगे, तो इसमें आपको बीच में धागे को काटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक बार निडल डाल दी, बस उसी को आगे से आगे, आगे से आगे से घुमाते जाइए, घुमाते जाइए, घुमाते जाइए, जिस भी पैटर्न में आपको लगाना है। बीच में आपको इसको निडल जो धागा है इसको बीच में काटने की आवश्यकता नहीं पड़ती। कंटिन्यूअस के अंदर बीच में आपको धागा काटने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो बीच में आपको अगर बीच में आप धागा काटोगे, फिर दोबारा लगाओगे, फिर दोबारा लगाओगे, तो एक तो टाइम ज़्यादा लगता है। दूसरी चीज़ क्या होती है, सूचर मटेरियल भी आपको ज़्यादा काम में लेना पड़ता है, क्योंकि धागे के एंड्स भी रखना पड़ेगा ना, तो थोड़ा सा एंड चला जाएगा, फिर दूसरा धागा लगाओगे, फिर एंड काटना पड़ेगा आपको, तो धागे का सूचर मटेरियल का नुकसान ज़्यादा होता है। दूसरी चीज़ टाइम कंज्यूमिंग होता है अगर इस तरह से नहीं लगाते अपने। तो जो कंटिन्यूस पैटर्न है उसमें एक तो धागे की बचत होती है, एक टाइम की बचत होती है और एक आसानी से लग जाता है। लेकिन इसका नुकसान क्या है दोस्तों, अगर इसके अंदर क्या है कि गांठ बीच में नहीं लगाते, गांठ जो होती है वो या तो स्टार्टिंग में लगाते हैं या फिर इसमें लास्ट में लगाते हैं। अब अगर दोस्तों बाय द वे अगर एक गांठ भी अगर इसमें खुल गई, अगर ये एक गांठ अगर इसमें खुल गई तो फिर ये पूरा का पूरा जो सूचर है ये बिल्कुल लूज हो जाएगा और बिल्कुल पूरा का पूरा जो सूचर है वो खुल जाएगा। तो ये इसका नुकसान है कंटिन्यूस का। तो इसमें क्या होगा कि अगर दो ही गांठ लगेंगे या तो पहले ही पहले लगेगी या फिर लास्ट लास्ट की गांठ लगेगी इसके अंदर। तो अगर एक गांठ अगर ये खुल गई अगर बाय द वे, तो फिर पूरा का पूरा जो पैटर्न है वो पूरा का पूरा खुल जाएगा। तो ये इसका बहुत बड़ा नुकसान है। और जो कंटिन्यूअस जो पैटर्न होता है दोस्तों, ये मुख्यतः अपन काम में लेते हैं कहाँ पर, पेरिटोनियम के अंदर काम में लेते हैं। पेरिटोनियम, पेरिटोनियम या फिर मांसपेशियों के अंदर लगाते हैं अपन टांका, तब यहाँ पर अपन काम में लेते हैं। फिर आता है दूसरा पैटर्न आता है इंटरप्टेड दोस्तों। तो इंटरप्टेड के अंदर क्या है, ये इंसिजन लाइन है, तो इसके अंदर जो भी एक एक गांठ लगाते हैं अपन, तो इसमें बार बार आपको जो धागे को काटना पड़ेगा, फिर एक नई जगह आपको अप्लाई करना पड़ेगा, फिर आपको काटना पड़ेगा, फिर एक नई जगह पर आपको अप्लाई करना पड़ेगा दोस्तों। तो ये दोस्तों ये इसके अंदर धागे का नुकसान ज़्यादा होता है। हर एक पैटर्न के बाद में आपने एक बार लगाया, निडल बाहर निकाली, फिर आप गांठ लगाई, गांठ लगा करके फिर काटना पड़ेगा, फिर दूसरी जगह आपको निडल डालनी पड़ेगी, फिर आपको गांठ लगानी पड़ेगी, फिर धागा काटना पड़ेगा, फिर तीसरी जगह आपको गांठ लगानी पड़ेगी, फिर धागा काटना पड़ेगा। तो इसमें देखिए कि एक तो धागे का नुकसान थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, फिर एक आपको टाइम भी ज़्यादा लगेगा, क्योंकि इसमें दोबारा निडल डालोगे, फिर बाद में वापस काटोगे, फिर बाद में दोबारा लगाओगे, फिर धागा काटोगे, फिर दोबारा उसमें गांठ लगाओगे, फिर धागा काटोगे, तो इसमें टाइम ज़्यादा लगता है। दूसरा सूचर मटेरियल का नुकसान ज़्यादा होता है। लेकिन खास बात क्या है कि मजबूती जो होती है दोस्तों वो इंटरप्टेड पैटर्न में ज़्यादा होती है, तो ये मजबूत होता है। अगर इसमें मान लो बाय the way कि ये एक गांठ खुल गई, ठीक है, ये गांठ अगर मान लो अगर खुल गई इसमें दोस्तों, अगर इसमें ये गांठ खुल गई तो कोई दिक्कत नहीं पड़ती इसमें, क्योंकि नीचे तो गांठ लगी हुई है, तो केवल ये गांठ खुलेगी तो केवल ये धागा हट जाएगा उसके अंदर, दूसरे धागा हटेगा नहीं, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी इसके अंदर, केवल एक गांठ खुल जाएगी इसके अंदर, ओके, दूसरा नहीं खुल पाएगा इसमें।
जबकि इसके अंदर क्या हुआ था दोस्तों, इसके अंदर हुआ था कि अगर एक ही गांठ खुल गई तो फिर सारा का सारा जो है सूचर मटेरियल जो है वो सेपरेट हो जाएगा, इंसिजन लाइन जो है खुल जाएगी। जबकि इसमें अगर, इसमें अगर आप एक लाइन, अगर एक सूचर खुल गया तो कोई असर नहीं पड़ेगा इंसिजन लाइन के ऊपर यहाँ पर। तो ये डिफरेंस है कंटिन्यूअस के अंदर और इंटरप्टेड सूचर पैटर्न के अंदर, ये मेजर मेजर डिफरेंस ये होता है इसमें। अब अपन डिटेल के अंदर स्टडी करते हैं इंटरप्टेड पैटर्न की। इंटरप्टेड पैटर्न में अपना पहला ही पहला जो आता है वो आता है सिंपल इंटरप्टेड। सिंपल इंटरप्टेड तो ये जो आपको बताया, ये जो तरीका है दोस्तों, ये सिंपल इंटरप्टेड का है। निडल डाली एक जगह, फिर दूसरी जगह से निकाली आपने, ये देखिए यहां से डाली, यहां निकाली, वन टू, और फिर इन दोनों के बीच में गांठ लगा दी, ठीक है। फिर दोबारा हटा दिया धागा, फिर यहां पर यहां से डाली, यहां निकाली और इन दोनों के बीच में गांठ लगा दी, ठीक है। तो ये इस तरह का जो पैटर्न होता है ये होता है सिंपल इंटरप्टेड दोस्तों। वन टू और फिर ये गांठ लगा दी, फिर वन टू वन टू और फिर ये गांठ लगा दी यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो पैटर्न है दोस्तों ये सिंपल इंटरप्टेड पैटर्न है और इसमें क्या होता है कि दोस्तों अपोजिशन अच्छा आता है। सिंपल इंटरप्टेड सूचर के अंदर अपोजिशन जो धागे के एंड जो है वो एक दूसरे के बिल्कुल पास में आ जाते हैं, बिल्कुल टाइट रहता है ये, ठीक है। फिर दूसरा आता है अपना cross mattress suture. Cross mattress suture के अंदर दोस्तों आपको बताऊं, क्रॉस मैट्रेस जो सूचर होता है, ये देखिए क्रॉस मैट्रेस की अगर अपन बात करें, क्रॉस मैट्रेस, इसमें दोस्तों सूचर ये इंसिजन लाइन है, इसमें सूचर कैसे लगेगा, इसमें यहां से आपने निडल डाली, यहां निकाली, फिर यहां निडल निकालोगे, फिर यहां निकालोगे, तो इसमें एक सूचर पैटर्न जो है वो इस तरह से लग जाएगा आपका, इस तरह से आपको दिखाई देगा कि यहां से आपने डाली पहली, फिर यहां निकाली, ठीक है, फिर यह आपका जो सूचर पैटर्न इधर चला जाएगा और फिर नीचे से निकाल करके यहाँ पर निकाल दोगे और फिर इन दोनों के बीच में आप गांठ लगा दोगे, ये नीचे से जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बिल्कुल क्लियर कट बता देता हूं मैं कि क्रॉस मैट्रेस कैसे लगेगा। क्रॉस मैट्रेस लगाने का सबसे पहले आपने यहाँ निडल डाली और यहाँ निकाले, ठीक है, यहाँ एक नंबर और फिर यहाँ से ये निकल गई। अब दोस्तों इसको यहाँ पर लेकर के जाओगे निडल को और यहाँ से निकाल लोगे, ठीक है, ये यहाँ लगाई और फिर यहाँ से निकाल करके और फिर यहाँ लगा करके, और ये फिर जो है ये आपका यहाँ से ये नीचे से आएगी, फिर ये ऊपर जो है ये यहाँ पर दिखाई देगा, और फिर ये जो गांठ जो है इसके अंदर दोस्तों ये जो गांठ लग जाएगी ये मतलब एक क्रॉस टाइप में स्ट्रक्चर बन जाएगी, क्रॉस टाइप में बन जाएगी, इस तरह से बनेगा ये वन टू फिर थ्री और फोर, ठीक है। तो ये इस तरह से मतलब क्रॉस के टाइप के अंदर ये पैटर्न बनेगा, बिल्कुल क्रॉस के टाइप में। तो ये क्रॉस मैट्रेस सूचर पैटर्न है इंटरप्टेड का, क्रॉस मैट्रेस। और इस क्रॉस मैट्रेस पैटर्न है ये काफी ज्यादा मजबूती प्रदान करता है। मोस्टली पूंछ के अंदर जैसे टेल एम्पुटेशन अगर आप करते हैं, टेल एम्पुटेशन जब आप करते हैं तो वहां पर आप इस पैटर्न को आप काम में ले सकते हैं। टेल एम्पुटेशन के केस के अंदर आप काम में ले सकते हैं दोस्तों। तो ये क्रॉस मैट्रेस मतलब क्रॉस के टाइप में जो चीरा होता है इस तरह का, ये क्रॉस के रूप में ये जो इंसिजन जो है ये लग रहा है, ये जो आप सूचर पैटर्न जो है ये बिल्कुल क्रॉस के पैटर्न के अंदर आएगा, ठीक है। फिर दूसरा आता है दोस्तों अपने पास में क्रॉस मैट्रेस के बाद में, ये देखिए आप पिछली स्लाइड में देखिए, फिर आता है अपने पास में वर्टिकल मैट्रेस। तो वर्टिकल मैट्रेस जो है, तो वर्टिकल मैट्रेस जो है, वर्टिकल मैट्रेस कैसे लगेगा, <clears throat> वर्टिकल मैट्रेस पैटर्न कैसा लगेगा दोस्तों? ये इंसिजन लाइन अगर है तो वर्टिकल मैट्रेस लगेगा, यहां से नीडल डाली, यहां निकाली, पहला पॉइंट यहां पर आएगा, दूसरा यहां आएगा, फिर यहां से वापस यहां से डाल देंगे और यहां से निकाल देंगे। तो वेल पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, चौथा पॉइंट यहां पर आएगा, ठीक है। तो ये फिर बाद में यहां से निकाल करके और फिर गांठ कहाँ लग जाएगी, इन दोनों के बीच में लग जाएगी दोस्तों यहाँ पर। फिर काट देंगे धागे को, फिर दोबारा नीडल यहाँ से डालेंगे, यहाँ पर बाहर निकालेंगे, फिर यहाँ से इंसर्ट करेंगे, फिर यहाँ से बाहर निकालेंगे और फिर इन दोनों के बीच में गांठ लगा देंगे। पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, सॉरी दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट और ये चौथा पॉइंट। फिर धागे को काट देंगे, फिर आप यहाँ से डालेंगे, यहाँ निकालेंगे, फिर यहाँ से डालेंगे और यहाँ पर निकालेंगे और इन दोनों के बीच में गांठ लगा देंगे। तो आप ये देख पा रहे हैं कि इसके अंदर जो सूचर जो लाइन है, सूचर जो लाइन है वो इस इंसिजन लाइन के बिल्कुल लंबवत आ रही है, परपेंडिकुलर आ रही है, मतलब लंबवत आ रही है। तो सूचर लाइन जो होती है, सूचर लाइन इंसिजन लाइन के, इंसिजन लाइन के, इंसिजन लाइन के लंबवत आती है। सूचर लाइन जो है, ये जो सूचर लाइन जो आ रही है, सूचर लाइन जो आ रही है ये, ये किसके, इस इंसिजन की लाइन के लंबवत आती है। तो वर्टिकल मैट्रेस के अंदर अगर आपसे ये पूछे कि sir suture material incision line के लंबवत कौन से सूचर पैटर्न के अंदर आती है, तो दोस्तों वर्टिकल मैट्रेस के अंदर काम में आती है दोस्तों ये। और <clears throat> अगर बात करें इसकी तो ये कहाँ पर लगाया जाता है ये सूचर पैटर्न जो है दोस्तों, ये सूचर पैटर्न जो आता है वो टीट फिस्टुला जो केस होता है, टीट फिस्टुला, बकरियों के अंदर टीट फिस्टुला का जो केस होता है, इसको के का रिपेयर करते हैं आप, इसकी मरम्मत जब करते हैं, यहाँ पर अगर आप टांके लगाते हैं तो फिर ये वर्टिकल मैट्रेस पैटर्न जो है ये यहाँ पर फॉलो किया जाता है। वर्टिकल मैट्रेस पैटर्न के अंदर यहाँ पर सूचर लगाया जाता है। तो ये वर्टिकल मैट्रेस। फिर इसी से मिलता जुलता दोस्तों आता है अपने पास में हॉरिजॉन्टल मैट्रेस। हॉरिजॉन्टल मैट्रेस आता है, हॉरिजॉन्टल मैट्रेस, हॉरिजॉन्टल मैट्रेस आता है। इसके बाद में हॉरिजॉन्टल मैट्रेस जो पैटर्न आता है दोस्तों, हॉरिजॉन्टल मैट्रेस पैटर्न जो है इसके अंदर क्या होता है कि जो इंसिजन जो लाइन है, इंसिजन लाइन है, ये इंसिजन लाइन है, इसके अंदर सूचर कैसे लगेगा, इसमें जो इंसिजन सूचर लाइन जो है वो इंसिजन लाइन के बिल्कुल बिल्कुल लंब बिल्कुल उसके पैरेलल चलती है, बिल्कुल पैरेलल चलती है इसके अंदर। तो इसके अंदर कैसे आप लगाते हैं हॉरिजॉन्टल मैट्रेस जो होता है वो कैसे लगता है दोस्तों, ये यहाँ से आपने नीडल डाली और फिर यहाँ पर आपने, एक मिनट सॉरी दोस्तों, तो दोस्तों हॉरिजॉन्टल मैट्रेस जो पैटर्न होता है इसके अंदर इंसिजन सूचर लाइन जो है वो इंसिजन लाइन के कहाँ चलती है, बिल्कुल पैरेलल चलती है। तो दोस्तों ये देखिए इसके अंदर ये आपने इधर से डाली, यहाँ निकाली, फिर इधर से डालेंगे आप और फिर यहाँ निकालेंगे, ठीक है। यहाँ से डाली, पहला पॉइंट यहाँ आएगा, फिर यहाँ से निकालेंगे, फिर यहाँ से वापस डालेंगे और इधर आप वापस निकालेंगे और फिर इन दोनों के बीच में जो है गांठ लगा देंगे। फिर आगे चलेंगे, फिर आगे, तो फिर आगे चलेंगे तो यहाँ से आपने डाली, यहाँ निकाली, फिर यहाँ से इंसर्ट की, फिर यहाँ निकालेंगे। पहला पॉइंट ये हो जाएगा, दूसरा पॉइंट ये हो जाएगा, तीसरा पॉइंट ये हो जाएगा, चौथा पॉइंट ये हो जाएगा, फिर इन दोनों के बीच में गांठ लगा देंगे। फिर इसी तरह से आगे बढ़ता जाएगा। तो आप ये देखिए कि ये जैसे ये सूचर लाइन है, ये सूचर लाइन और ये इंसिजन लाइन, तो सूचर लाइन जो है वो इस इंसिजन लाइन के कैसे रही है, बिल्कुल बिल्कुल पैरेलल, बिल्कुल समानांतर चल रही है। तो हॉरिजॉन्टल मैट्रेस के अंदर हॉरिजॉन्टल मैट्रेस जो सूचर होता है इसमें दोस्तों सूचर लाइन जो है वो इंसिजन लाइन के बिल्कुल पैरेलल चलती है, समानांतर चलती है दोस्तों। सूचर लाइन इंसिजन लाइन के समानांतर। सूचर लाइन जो है वो इंसिजन लाइन के बिल्कुल समानांतर चलती है। इस तरह से ये पैटर्न चलता है। दोस्तों इन दोनों ही पैटर्न के अंदर, चाहे इसे वर्टिकल मैट्रेस हो चाहे इसे हॉरिजॉन्टल मैट्रेस हो, इसके अंदर जो एंड जो होंगे इंसिजन लाइन के दोनों वुंड के जो एंड होंगे, इंसिजन लाइन के जो दोनों तरफ के एंड्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर आ जाते हैं। ठीक है, जैसे ये शर्ट है, इसमें टाके लगाते हैं तो इसके जो एंड्स, ये दोनों एंड्स हैं, ये दोनों जैसे ये लगाओगे आप सूचर तो ऐसे ऊपर की तरफ आ जाएंगे, उभर जाएंगे। तो जो ऊपर की तरफ जो एंड्स जो है उभर जाते हैं, तो ये इसको एक स्पेशल टाइप बोल देते हैं, इवर्जन टाइप। इवर्जन मतलब बाहर की तरफ। और अगर ये जो एंड्स जो अगर ये अंदर की तरफ मुड़ जाएं, ये जो एंड्स होते हैं ये अगर ये अंदर की तरफ मुड़ जाएं, उस टाइप को बोलते हैं इन्वर्जन। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो दोनों पैटर्न जो है, दोनों क्या हॉरिजॉन्टल मैट्रेस है, वर्टिकल मैट्रेस और हॉरिजॉन्टल मैट्रेस, तीनों के तीनों जो हैं वो इवर्जन टाइप के सूचर पैटर्न है, इवर्जन टाइप के। और इसका मतलब होता है कि जो सूचर के जो, जो इंसिजन के जो एज हैं, वुंड लाइन के जो एज हैं, वो सूचर लगने के बाद में ऊपर की तरफ, बाहर की तरफ उभर जाते हैं। इस कारण से इसको बोलते हैं इवर्जन टाइप का सूचर। फिर अपने पास दोस्तों आता है ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न। तो ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न क्या होता है दोस्तों? ओवरलैपिंग, ओवर ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न, तो काफी इंपॉर्टेंट ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न होता है, काफी इंपॉर्टेंट होता है ये ओवरलैपिंग। और ये मोस्टली जो हर्निया का केस होता है उसमें हर्नियल की जो हर्निया की जो रिंग आती है, हर्नियल रिंग, हर्नियल रिंग को आ, बंद करने के बंद करने के काम आता है। आप इसको फाइव स्टार मान के आप याद करें इसको कि ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न जो है वो कहां पर काम आता है, हर्निया के केस में, हर्नियल रिंग को बंद करने के केस में काम आता है ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न। अब ये कैसे लगता है दोस्तों, ये इंसिजन, ये ऊपर का पार्ट है, ये नीचे का पार्ट है, ये इंसिजन लाइन है। इसमें दोस्तों कैसे लगाएंगे आप, काफ़ी कॉम्प्लिकेट, सबसे कॉम्प्लिकेट सूचर पैटर्न यही होता है। यहाँ से आप इन, निडल डालेंगे, ठीक है, यहाँ से आप निडल डालेंगे इसमें, यहाँ से निडल डालेंगे इसमें, फिर इसको यहाँ निकालेंगे ऊपर की तरफ, ये नीचे की तरफ से डालेंगे, यहाँ ऊपर की तरफ निकाल लेंगे। फिर यहाँ पर आप तीसरा पॉइंट है इसके ऊपर आ जाएगा और ये निकालेंगे किधर, इधर चौथा पॉइंट आएगा, तो इधर से डालोगे आप और इधर से निकालोगे, ठीक है। इसी तरह से वापस इस तरह से, फिर आप इन दोनों के दोनों एंड्स को ऐसे पकड़ करके खींचोगे तो ये जो आ, ये जो हिस्सा है ये इस हिस्से के इस एज के ऊपर आ जाएगा, मतलब ओवरलैप करेगा। जैसे ये जो शर्ट जो है इसमें देखिए दोस्तों, ये जो एंड है ये अंदर की तरफ है और ये इसके ऊपर की तरफ है, ओवरलैप इस तरह से आ जाएंगे दोनों ही। अगर जो कट, अगर मान लो ये कट है तो इसमें ओवरलैप हो जाएगा, मतलब ये अंदर की तरफ चला गया, ये बाहर की तरफ आ गया। तो इस ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न में इसी तरह का रिजल्ट मिलता है अपने को कि ये इसके ऊपर आ जाएगा और ये इसके अंदर चला जाएगा। तो ये है ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न और ये काम में आता है दोस्तों हर्नियल रिंग को बंद करने में, बिल्कुल फाइव स्टार पॉइंट है ये, आप उसको याद करेंगे। फिर दोस्तों अपने पास में आता है क्विल्ट सूचर। क्विल्ट सूचर आता है, लंबार सूचर आता है, हास्टेड सूचर आता है। तो अपन बात करते हैं क्विल्ट सूचर की। क्विल्ट सूचर, तो दोस्तों क्विल्ट सूचर कुछ भी नहीं है, जो वर्टिकल मैट्रेस का वर्टिकल मैट्रेस सूचर लगाए थे आप, वर्टिकल मैट्रेस जो सूचर आपने लगाए थे उसी का मॉडिफिकेशन है, मॉडिफिकेशन है। इसमें क्या करते हैं कि ये जो इंसिजन जो लाइन थी दोस्तों, ये जो इंसिजन लाइन थी ये यहां से आपने डाला, यहां निकाला, पहला पॉइंट, फिर दूसरा पॉइंट, फिर यहाँ तीसरा पॉइंट, यहाँ चौथा पॉइंट, और फिर यहाँ पर गांठ लगा दी थी आपने, ठीक है। तो इस केस के अंदर क्या करते हैं कि ये जो बीच में जो गैप बना है यहाँ पर, इस गैप के अंदर जो है यहाँ पर आप कोई भी प्लास्टिक या रबड़ की ट्यूब, प्लास्टिक या फिर रबड़ की ट्यूब, रबड़ की ट्यूब डाल देते हैं। ये देख पा रहे हैं आप कि इसके अंदर सिंपल वर्टिकल मैट्रेस टाइप का ही सूचर लगाना है अपने को, लेकिन ये जो बीच में जो गैप है इसमें बीच में प्लास्टिक या रबड़ की ट्यूब अपन डाल देते हैं। और वो क्यों डाल देते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाता है, बहुत ज़्यादा खिंचाव हो जाता है, तो उसके कारण से ये जो आसपास का जो टिश्यू जो है वो उस खिंचाव के कारण से टीयर हो सकता है, वो टिश्यू क्या है कि फट सकता है, आपका सूचर लाइन जो है डैमेज हो सकता है, फट सकता है। तो उसके ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं रहे तो बीच के अंदर ये प्लास्टिक की ट्यूब डाल देते हैं, ये रबड़ या प्लास्टिक की ट्यूब डाल देते हैं, जिसके कारण से ये जो टिश्यू जो होता है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा टेंशन या तनाव नहीं आता है, तो ये फटेगा नहीं, ये मतलब टीयर नहीं होगा। मोस्टली ये कहाँ पर किया जाता है दोस्तों, ये वेजाइनल प्रोलैप्स के केस के अंदर प्रोलैप्स जब होता है, प्रोलैप्स वेजाइनल या सर्वाइकल जो प्रोलैप्स होता है, उस प्रोलैप्स के केस में <coughs> ये पैटर्न जो है वो काम में लिया जाता है, क्योंकि एनिमल काफी ज्यादा स्ट्रेनिंग करता है, काफी ज्यादा जोर लगाता है शरीर को बाहर निकलने, काफी ज्यादा जोर लगाएगा, जोर लगाएगा तो अगर सिंपल अगर अपन वर्टिकल मैट्रेस अगर आपने लगाया तो वहां पर जोर लगाएगा तो वो फट सकता है, मतलब सारी का सारा जो टिश्यू भी डैमेज हो जाएगा, सूचर भी फट जाएगा। तो इसलिए बीच के अंदर ये प्लास्टिक या रबड़ की अपन ट्यूब इसमें डाल देते हैं दोस्तों। तो ये होता है क्विल्ट सूचर। फिर दोस्तों अपने पास में आता है लंबार्ड सूचर। लंबार्ड सूचर दोस्तों, ये लंबार्ड सूचर जो है ये क्या बोलता है, लंबार्ड सूचर जो है ये मुख्यतः लगाया कहाँ पर जाता है, ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट काफी ज्यादा काम में लिया जाता है। लंबार्ड सूचर पैटर्न सबसे ज्यादा काम में लिया जाता है और ये मुख्यतः होलो जो ऑर्गन्स होते हैं, होलो ऑर्गन्स, होलो ऑर्गन्स मतलब जो खोखले ऑर्गन, जैसे कि रूमन हो गया, गर्भाशय हो गया, है, ब्लैडर हो गया, मतलब मूत्राशय। तो इनको सीलने के लिए अगर इनमें कोई टीयर हो जाता है तो इनको सीलने के लिए ये pattern suture, Lambert suture pattern जो है दोस्तों वो काम में लिया जाता है। Lambert suture pattern, Lambert suture pattern देखिए दोस्तों कैसे लगता है। ये अगर इंसिजन लाइन है, अगर ये इंसिजन लाइन है तो इसमें यहाँ से निडल डालेंगे आप, यहाँ निकाल देंगे, फिर नीचे से यहाँ से निकालेंगे, फिर ये ऊपर, ऊपर की तरफ से आएगी दोस्तों यहाँ पर, फिर यहाँ पर निकालेंगे और फिर इसको यहाँ से डाल के फिर यहाँ ऊपर निकालेंगे। ये फोर्थ पॉइंट, ये पहला पॉइंट यहाँ पर आया, यहाँ से निकाली आपने यहाँ पर, फिर इधर से निकाली और फिर इन दोनों के बीच में आप गांठ लगा देंगे पहले और चौथे के बीच में, ठीक है। ये लाइन जो है वो नीचे से जा रही है। फिर आपने यहाँ पर डाली, फिर यहाँ निकाली, ठीक है, यहाँ से डाल के फिर ऊपर की तरफ से आएगी ये, फिर यहाँ पर तीसरा पॉइंट आएगा, फिर यहाँ से आप निकालेंगे चौथा पॉइंट आएगा और फिर यहाँ से निकाल कर इन दोनों को आप बांध देंगे। तो ये पैटर्न चलता है दोस्तों। तो ये पैटर्न भी क्या है कि सूचर लाइन के बिल्कुल लंबवत चलेगा और ये मुख्यतः काम में लिया जाता है होलो ऑर्गन्स के अंदर। इसके अंदर खास बात ये होती है कि इसमें जो निडल जो डाली जाती है वो काफी डीप तक नहीं जाती, मतलब म्यूकोसा लेयर तक नहीं जाती, सब म्यूकोसा तक ही रह जाती है दोस्तों। जैसे आपका जो आपको एक्सप्लेन करें कि कोई भी जो टिश्यू होता है, कोई भी जो टिश्यू होता है दोस्तों, उसमें क्या होता है कि सबसे बाहरी बाहर जो लेयर होती है उसको बोलते हैं सीरोजा, सीरोजा लेयर होती है। फिर उसके अंदर जो लेयर आती है वो आती है मस्कुलर लेयर, मस्क्यूलर लेयर आती है, मस्कुलर लेयर आती है। पहला बाहरी बाहर जो लेयर है वो सीरोजा लेयर है, फिर आती है मस्कुलर लेयर आती है, फिर आती है आपके <clears throat> सब म्यूकोसा लेयर आती है, और फिर उसके अंदर आती है दोस्तों म्यूकोसा लेयर। ये पैटर्न होता है। कोई भी ऑर्गन जो होता है होलो ऑर्गन, उस होलो ऑर्गन की बाहरी बाहर का जो लेयर होती है उसको सेरोजा बोलते हैं। फिर उसके अंदर जो आती है मस्कुलर लेयर आती है, फिर उसके नीचे आएगी सब म्यूकोसा लेयर आएगी, और फिर उसके नीचे आएगा म्यूकोसा, और उसके बाद में उसकी ये कैविटी आ जाएगी, है ये अंदर का पार्ट आ जाएगा, कैविटी आ जाएगी, गुफा आ जाएगी उसकी। तो इसके अंदर जो सीलने के लिए अपन इसके अंदर जो निडल निकालते हैं दोस्तों, वो जो निडल जो होती है वो केवल सब म्यूकोसा लेयर से ही बाहर निकाल लेते हैं अपन, इस म्यूकोसा लेयर में नहीं जाते। क्योंकि जैसे रूमन है, जो रूमन के अंदर क्या होता है, अंदर गोबर भरा रहता है, तो वो गोबर इस म्यूकोसा लेयर के संपर्क में रहता है। तो अगर आपने म्यूकोसा लेयर से अगर आपने निकाला तो गोबर जो है वो आपकी निडल पर भी लग जाएगा। फिर आप दूसरी बाइट लेंगे, जब दूसरा दोबारा से आप उसमें निकालेंगे तो वो दूसरी serosa layer, muscular layer, सब म्यूकोसा लेयर, उसमें भी गंदगी फैलाएगा, तो वहां पर इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो वो इन्फेक्शन इस इन्फेक्शन से बचाने के लिए ही अपन जो है वो ये तरीका काम में लेते हैं कि निडल को आप म्यूकोसा लेयर तक नहीं लेकर के जाते। तो दोस्तों लंबार सूचर पैटर्न के अंदर जो निडल होती है उसको आप केवल केवल सब म्यूकोसा लेयर तक ही लेकर के जाते हैं, म्यूकोसा लेयर तक नहीं लेकर के जाते। अगर आप म्यूकोसा लेयर तक अगर आप लेकर के जाएंगे तो इसकी कैविटी का जो भी पार्ट है, जो गोबर वगैरह बढ़ा है, जो भी गंदगी है, वो इसके संपर्क में आ जाएगी और निडल जो है आपकी इन्फेक्टेड हो जाएगी। तो ये दोस्तों है लंबार्ड सूचर पैटर्न, और ये मुख्यतः काम में आता है रूमन में, गर्भाशय में, मूत्राशय में, यहाँ पर सूचर लगाने के काम में आता है। एक होता है हालस्टेड सूचर पैटर्न। तो दोस्तों हालस्टेड सूचर पैटर्न भी जो है वो लंबार्ड पैटर्न का ही एक मॉडिफाइड रूप है, लंबार्ड और किसका, हॉरिजॉन्टल मैट्रेस पैटर्न का, कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर दोस्तों अपन देखते हैं, तो ये अपने देखा इंटरप्टेड सूचर पे। तो इंटरप्टेड सूचर के इतने सारे एग्जांपल देखिए कहाँ कहाँ पे अपन उनको काम में लेते हैं। अब अपन देखते हैं कंटिन्यूअस सूचर पैटर्न। तो कंटिन्यूअस मेथड के अंदर अपने पास जो टेक्निक्स आती हैं वो आती, पहली आती है सिंपल कंटिन्यूअस, फिर आता है lock stick suture pattern, horizontal mattress, purse string suture pattern, Lombard suture pattern, Joubert Cushing और कोनल। देखिए अब आप कंफ्यूज रहेंगे कि लंबार्ड पैटर्न सर आपने वहां पर भी पढ़ाया था, है, लंबार्ड पैटर्न आपने वहां पर भी पढ़ाया था, हॉरिजॉन्टल पैटर्न आपने वहां पर भी पढ़ाया था। तो दोनों के दोनों सेम पैटर्न है, बस इसके अंदर क्या है कि धागा काटा नहीं जाएगा, कंटिन्यूस मैनर के अंदर चलेंगे और वही साइट होती हैं वहीं पर ये अप्लाई किए जाते हैं। आप कंटिन्यूस मैनर के अंदर आप यूज में ले सकते हैं। तो जो मेथड जिस तरीके से वहां लगाते हैं उसी तरीके से यहाँ पर आएंगे, बस ये कंटिन्यूस पैटर्न के अंदर चलेंगे। अब दोस्तों अपन सबसे पहले अपन देखते हैं सिंपल कंटिन्यूस पैटर्न। अगर ये दोस्तों अगर ये सूचर लाइन है तो ये सूचर लाइन में यहाँ पर आपने नीडल डाली, इधर से निकाली, ठीक है, यहाँ पर गांठ लगा दी, फिर नीडल यहाँ निकाली, फिर यहाँ निकाली, फिर यहाँ निकाली, फिर यहाँ निकाली, फिर यहाँ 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 और फिर यहाँ पर गांठ लगा देंगे आप। तो इसके अंदर सिंपल कंटिन्यूस में आपने देखा है कि बीच के अंदर कहीं पर भी धागा नहीं काटा गया। एक बार आपने नीडल डाल दी और नीडल डालते गए डालते गए डालते गए डालते गए और ये जो इस तरह से जो है ये देखिए दोस्तों, आ, ये कंटिन्यूस पैटर्न के अंदर ये सुचरिंग आप कंटिन्यूस पैटर्न बिल्कुल सिंपल सिंपल तरीका है। और कंटिन्यूस पैटर्न में आपने सुचरिंग आपने कर दी। और ये सिंपल कंटिन्यूस पैटर्न जो है वो कहाँ पर यूज में आता है दोस्तों? ये कंटिन्यूस पैटर्न जो है वो आपको पहले भी बताया कि पेरिटोनियम के अंदर आता है, पेरिटोनियम एवं मांसपेशियों के अंदर काम में आता है, ठीक है। फिर दोस्तों दूसरा अपना पैटर्न आता है lock stick suture pattern. Lock stick suture pattern, lock stick suture pattern भी जस्ट सिमिलर इसी तरह का है, लेकिन इसमें थोड़ा सा जो है वो डिफरेंस है लोक स्टिक के अंदर, वो ये है कि इस ये सूचर लाइन है, इसमें यहाँ से निडल डाली, यहाँ डाली, फिर यहाँ यहाँ इसमें ऐसे ऐसे डालेंगे। तो जैसे ही इसमें यहाँ पर एक नोट गांठ लगा दी, फिर आप यहाँ पर जैसे आप निकालेंगे तो फिर ये जो है उसके वापस एक बार घुमा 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 कर ही निकालेंगे आप इसमें। ये देखिए इसके अंदर एक जो दर्जी की जो मशीन होती है वो जो पैटर्न लगाती है वो लोक स्टिक लोक हो जाता है। इस, इसके अंदर तो देखिए अब सीधा का सीधा लग रहा है, जबकि इसके अंदर से घुमाव के अंदर से जो घुमाव जो हुआ उसके अंदर से वापस निडल को निकाला आपने। ये देखिए जो घुमाव जो हुआ है उस घुमाव के अंदर से वापस आपने निडल को निकाला, ये देखिए घुमाव के अंदर से। तो ये क्या, इससे फायदा क्या होता है कि इसमें लॉक हो जाता है, इसमें लॉक हो जाएगा, है। तो ये पैटर्न जो है लोक स्टिक पैटर्न जो दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट जगह जो आती है, आ, सबसे इंपॉर्टेंट डायफ्रामेटिक हर्निया के केस के अंदर अपन काम में लेते हैं। डायफ्रागमेटिक, डायफ्रागमेटिक हर्निया के केस में, हर्निया के केस में किसको सीलते हैं अपन? डायफ्राम को। डायफ्राम भी क्या है, एक मांसपेशी है। तो इस डायफ्राम को सीलने में, के रिपेयर में। डायफ्राम में जो ब्रेकेज हो जाता है, डायफ्राम फट जाता है, तो उस डायफ्राम को सीलने के अंदर जो है ये अपन लॉक स्टिक पैटर्न अपन यूज करते हैं। तो जो दर्जी की जो मशीन जो सूचर पैटर्न यूज करती है वो भी लॉक स्टिक पैटर्न आता है। और इस इंपॉर्टेंट हर्निया के अंदर जो जनरल जो हर्निया होते हैं उसमें दोस्तों हर्नियल रिंग जो होती है उसको बंद करने के लिए अपन जो पैटर्न काम में लेते हैं वो लेते हैं अपन ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न। लेकिन डायफ्रामेटिक हर्निया के केस में अपन डायफ्राम को सीलने के लिए कौन सा पैटर्न काम में लेते हैं, लॉक स्टिक सूचर पैटर्न। ये आप याद रखेंगे भैया, हर्निया का केस है, लेकिन डायफ्रामेटिक हर्निया के केस में अपन लॉक स्टिक सूचर पैटर्न को काम में लेंगे। अदरवाइज अपन हर्निया के केस में ओवरलैपिंग सूचर पैटर्न काम में लेते हैं। फिर दोस्तों अपने पास में आता है हॉरिजॉन्टल मैट्रेस पैटर्न, बिल्कुल सिमिलर जैसा अपने पिछली क्लास में अपन ने बताया था। हॉरिजॉन्टल पैटर्न जो है वो बिल्कुल जो सूचर लाइन चलती है वो सूचर लाइन चलती है इंसिजन लाइन के बिल्कुल समानांतर चलेगी, बिल्कुल समानांतर चलेगी। बस उसमें क्या है कि आपको काटना है, एक सूचर लगाया उसके बाद में आपको काटना पड़ेगा। लेकिन इसमें क्या करते हैं, सूचर लाइन जो है आपको निडल गांठ लगा के उसको हटाना नहीं है, लगातार पैटर्न जो है एज इट इज चलता जाएगा, आपको धागे को बीच में से काटना नहीं है। इसी तरह से लंबार्ड पैटर्न जो है, लंबार्ड पैटर्न कहां पर अपन काम में लेते हैं, होलो ऑर्गन्स के अंदर, गर्भाशय के अंदर, रूमन के अंदर, ब्लेडर के अंदर अपन काम में लेते हैं लंबार सूचर पैटर्न को। फिर आता है अपने पास पर्स स्ट्रिंग सूचर पैटर्न, ये थोड़ा सा अलग है। पर्स स्ट्रिंग सूचर पैटर्न जो है दोस्तों ये किस तरह से लगता है, purse string suture pattern, purse string suture नाम से ही इसमें ये पता पड़ रहा है कि पर्स का जो डोरी होती है, पर्स की जो डोरी होती है, पर्स जो होता है कैरी बैग जो होता है उसकी जो डोरी होती है उसमें जो सूचर पैटर्न लगता है, ये देखिए ये आपका कैरी बैग है, इसमें ये यहाँ पर इसका मुंह है इस कैरी बैग का, और इसके अंदर जो दोनों जो डोरी निकली रहती है, रस्सी निकली कि एक तरफ, ये रस्सी निकली एक तरफ। अब इस रस्सी को आप जैसे खींचेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल बंद हो जाएगा, ये मुंह जो है बिल्कुल बंद हो जाएगा इस रस्सी को खींचने से। तो देखिए जो कैरी बैग जो होता है या जो पर्स होता है, उस पर्स की जो डोरी बंधी रहती है, पर्स की जो स्ट्रिंग बंधी होती है, जो डोरी बंधी होती है, उसका जो पैटर्न होता है वही पर्स स्ट्रिंग सूचर पैटर्न है। तो ये देखिए इसी तरह का पैटर्न लगता है। तो इस पैटर्न के अंदर ये पैटर्न लगाते कैसे हैं दोस्तों अपन, कोई भी जैसे ओपनिंग होती है, अब ये देखिए यहाँ पर बैग की ओपनिंग है और यहाँ पर काम बॉडी की कोई भी ओपनिंग होती है उसको अगर आपको बंद करना है, जैसे एनल ग्लैंड का प्रोलैप्स होता है, एनस, एनस प्रोलैप्स होता है तो एनल ग्लैंड के प्रोलैप्स के अंदर अपन क्या करते हैं कि इस एनस की जो ओपनिंग होती है उसको छोटा करते हैं। इसके अंदर यहाँ पर आपने निडल डाली, फिर यहाँ से निकाली, फिर यहाँ डाली, फिर यहाँ से निकाली, फिर यहाँ डाली, फिर यहाँ निकाली, फिर यहाँ डाली, यहाँ निकाली, यहाँ डाली, और फिर ये जो सारा का सारा जो है ये इस तरह से यहाँ पर आप गांठ लगा सकते हैं। इसको जितना टाइट करोगे तो उससे ये ओपनिंग जो है वो बिल्कुल छोटी हो जाएगी। तो ओपनिंग जो होती है उसको बंद करने के काम आता है। नेचुरल जो ओपनिंग होती है उसको बंद करने के, ओपनिंग को छोटा या छोटा या ओपनिंग को छोटा या बंद करने के काम आता है। ओके, और मेनली कहां पर ये काम में लिया जाता है? एनल ग्लैंड को बंद करने में। एनस, एनल ग्लैंड प्रोलैप्स के अंदर, एनल प्रोलैप्स के अंदर अपन काम में लेते हैं एनल ओपनिंग को बंद करने में या छोटा करने में, या एनल प्रोलैप्स जो होता है, प्रोलैप्स जो होता है, प्रोलैप्स, उस केस में अपन काम में ये पैटर्न लेते हैं। तो कोई भी नेचुरल ओपनिंग होती है, उस नेचुरल ओपनिंग को आपको छोटा करना है या बंद करना है तो ये पैटर्न काम में लिया जाता है। तो इससे ये ओपनिंग जो होती है दोस्तों, ये ओपनिंग क्या है, इसे इसको जितना टाइट करोगे उतना ज़्यादा ये छोटी होती जाएगी, छोटी होती जाएगी, छोटी होती जाएगी। तो एनल प्रोलैप्स के अंदर मोस्टली एनल प्रोलैप्स के अंदर गुदा का जो प्रोलैप्स होता है उसके अंदर अपन इस पैटर्न को फॉलो करते हैं। किस पैटर्न को? पर्स स्टिच पैटर्न को। फिर दोस्तों अपने पास में आता है जोबर्ट पैटर्न। जोबर्ट पैटर्न थोड़ा सा अलग है, आपको इतना याद रखा है जोबर्ट पैटर्न के अंदर ये आपका इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन, इंटेस्टाइन को बंद करने में काम में आता है। इंटेस्टाइन को, इंटेस्टाइनल सर्जरी जो करते हैं, आंत की ओपनिंग, आंत, आंतों की जो सर्जरी की जाती है, आंतों की, आंत की, आंत के अंदर जब इंफेक्शन पड़ जाता है, बंद पड़ जाता है, आंत घूम जाती है, इंटुससेप्शन हो जाता है, वोल्वुलस हो जाता है, उस केस के अंदर जब आंत के, ये आंत है, अगर इस आंत को फिर सूचर लगाया जाएगा, ये आंत के ये पार्ट, इसको आप हटा करके फिर रिमेनिंग पार्ट को अगर आप सूचर लगाओगे तो उसमें फॉलो किया जाएगा ये जोबर्ट पैटर्न। ठीक है, ये जोबर्ट पैटर्न काम में लिया जाता है, जोबर्ट पैटर्न काम में लिया जाता है दोस्तों, जोबर्ट पैटर्न। तो ये जोबर्ट पैटर्न कहाँ पर काम में आता है? इंटेस्टाइनल सर्जरी के अंदर काम में आता है। आंतों की सर्जरी, आंत को बंद करने के काम में आता है। आंत की सरफेस जो होती है उस पर सूचर लगाते हैं, जोबर्ट पैटर्न से लगाते हैं अपन। फिर दोस्तों अपने पास में आता है कसिंग पैटर्न और कोनल पैटर्न।
तो ये जोबर्ट पैटर्न जो है, जोबर्ट पैटर्न ये आप याद रखें कि जोबर्ट पैटर्न कैसा होता है, काफी कॉम्प्लिकेट है, आपको ज्यादा याद करना नहीं है। जोबर्ट पैटर्न जो है वो इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल सर्जरी, आंतों की जो सर्जरी होती है में यूज किया जाता है, ये आप याद रखेंगे। ओके, फिर दोस्तों अपने पास में आता है कसिंग सूचर पैटर्न। कसिंग सूचर पैटर्न, तो कसिंग सूचर पैटर्न जो है वो किस तरह का होता है, देखिए कसिंग सूचर पैटर्न जो होता है वो किस तरह का होता है। तो <clears throat> ये कसिंग सूचर पैटर्न जो होता है दोस्तों ये चलता है इंसिजन लाइन के। ये अगर इंसिजन लाइन पर माने तो इसमें क्या करते हैं, पहले यहाँ से निडल डाली, फिर यहाँ निकालते हैं, फिर ठीक है, फिर इस निडल को आप इधर से निकालेंगे, यहाँ से निकाल लेंगे, फिर यहाँ निकालेंगे, फिर यहाँ निकालेंगे, फिर यहाँ निकालेंगे, फिर यहाँ निकालेंगे, फिर यहाँ निकालेंगे। तो जो सूचर पैटर्न जो है वो देखिए आप इस तरह से जाता जाएगा, ठीक है। तो जो इंसिजन लाइन, जो सूचर लाइन है, ये आप देखिए, ये जो इंसिजन की जो लाइन है, इंसिजन लाइन ये है और सूचर लाइन जो है वो जा रही किसके, इसके बिल्कुल समानांतर जा रही है। तो इसके अंदर क्या होता है कि incision, suture line, suture line incision line के समानांतर, समा के समा समानांतर रहती है, ठीक है। तो ये जो सूचर लाइन है वो इंसिजन लाइन के समानांतर चलती है और इसमें जो नीडल होती है दोस्तों, नीडल जो है वो बिल्कुल सेम जैसा आपने लंबार्ड पैटर्न के अंदर बताया था कि नीडल सबम्यूकोसा लेयर तक ही जाती है, सेम उसी तरह से इसमें नीडल जो है, नीडल सबम्यूकोसा, सबम्यूकोसा लेयर तक ही, तक ही जाती है, म्यूकोसा लेयर को पेनिट्रेट नहीं करती है दोस्तों। जैसा आपको लंबार्ड पैटर्न के अंदर बताया था, लंबार्ड पैटर्न के अंदर आपको बताया था कि सूचर, जो जो निडल जो होती है आपकी, वो निडल जो है वो सभी म्यूकोसा लेयर तक ही जाती है। सेम, सेम कंडीशन यहाँ पर भी है, इसमें भी जो निडल है वो काफी डीप तक म्यूकोसा लेयर तक नहीं जाएगी, केवल और केवल सब म्यूकोसा लेयर तक ही जाकर के रह जाती है। और इसमें सूचर लाइन जो है इंसिजन लाइन के बिल्कुल समानांतर चलेगी। ये यहाँ पर निकाला, फिर यहाँ से निकाला, फिर यहाँ निकाला, फिर यहाँ निकाला, लास्ट में अपन गांठ लगा देंगे। तो ये कंटिन्यूस जाती जा रही है।
तो कसिंग पैटर्न क्या है, कंटिन्यूस पैटर्न ही है। लंबार्ड पैटर्न जो है वो इंटरप्टेड भी हो सकता है और कंटिन्यूस भी हो सकता है। हॉरिजॉन्टल मैट्रेस जो है कंटिन्यूस भी हो सकता है और इंटरप्टेड भी हो सकता है। बट कसिंग पैटर्न जो है वो कैसा रहेगा, केवल केवल कंटिन्यूस रहेगा। और एक जो सूचर पैटर्न है दोस्तों वो है आपका conal suture pattern, conal suture, conal suture. तो कोनल सूचर पैटर्न जो है दोस्तों, कोनल सूचर पैटर्न जो है वो भी just similar cussing suture pattern की तरह ही लगता है, लेकिन कोनल और कसिंग में डिफरेंस क्या है कि इसमें जो निडल होती है दोस्तों, ये निडल, निडल म्यूकोजा लेयर तक, तक पेनिट्रेट करती है, तक जाती है। देखिए जस्ट सिमिलर है कसिंग और कोनल पैटर्न जो है बिल्कुल इसी तरह से लगेगा कोनल पैटर्न भी, लेकिन इसमें निडल जो है वो कितनी डेप्थ तक जाएगी, इसमें निडल जो है वो म्यूकोसा लेयर तक जाएगी, जबकि इसमें केवल और केवल सब म्यूकोसा लेयर तक ही जाती है दोस्तों। तो ये कसिंग और कोनल के अंदर क्या डिफरेंस है, केवल निडल पेनिट्रेशन का इफेक्ट है, केवल निडल इसमें काफी डीप तक जाती है और इसमें क्या है सब म्यूकोसा लेयर तक ही जाती है दोस्तों। तो ये कसिंग पैटर्न, कसिंग पैटर्न जो है वो लंबार्ड पैटर्न के साथ ही फॉलो किया जाता है। जो कसिंग पैटर्न है दोस्तों ये कहाँ लगाया जाता है, सबसे पहले जो होलो ऑर्गन्स के अंदर आपको बताया लंबार्ड पैटर्न लगाते हैं होलो ऑर्गन्स के अंदर, जैसे गर्भाशय के अंदर, ब्लेडर के अंदर, रूमन के अंदर, तो एक लेयर उसके अंदर लगाई जाती है लंबार्ड पैटर्न की, और फिर उसमें दूसरी लेयर जो लगाई जाती है दोस्तों वो कसिंग सूचर की लगाई जाती है। तो कसिंग सूचर जो है वो लगाया कहाँ पर जाता है, ये भी होलो ऑर्गन्स के अंदर ही लगाया जाता है, होलो ऑर्गन्स की दूसरी जो लेयर है, पहली लेयर आपको बताई कौन सी लगती है, पहली लेयर लगती है लंबार्ड सूचर पैटर्न। मैंने आपको पहले बताया कि लंबार्ड सूचर पैटर्न कहाँ पर लगता है, होलो ऑर्गन्स में। तो पहली उसमें दो लेयर लगाते हैं, पहली लेयर जो लगाते हैं होलो ऑर्गन्स की वो लंबार्ड की लगाते हैं, और दूसरी लेयर होलो ऑर्गन्स की दूसरी जो लेयर, दूसरी लेयर जो लगाते हैं वो इस पैटर्न कसिंग पैटर्न से लगाते हैं अपन, कसिंग पैटर्न से लगाते हैं। तो दो लेयर अपन लगाते हैं, दो लेयर के अंदर अपन उसको टांका लगाते हैं। तो पहले लेयर में तो लग जाएगा कौन सा, लंबार्ड, और दूसरी लेयर के अंदर आपका लग जाएगा कसिंग पैटर्न, ठीक है। और ये कोनल सूचर पैटर्न भी यहीं पर काम में लिया जाता है। कोनल सूचर पैटर्न मुख्यतः इंटेस्टाइनल की सर्जरी में, इसी के अलावा इसोफेगस की सर्जरी के अंदर काम में लिया जाता है दोस्तों। लेकिन इसमें और इसमें अंतर क्या है, इसमें अंतर यह है कि जो निडल जो होती है अपनी, जो निडल अपन काम में ले रहे हैं टांके लगाने में, वो निडल म्यूकोसा लेयर तक पार करती है, जबकि इसमें केवल और केवल सब म्यूकोसा लेयर तक ही रहती है निडल। तो ये अपना मोटा मोटा जो है आपने देखा, सिम कंटिन्यूस पैटर्न भी देखा और आपने इंटरप्टेड सूचर आप पैटर्न भी देखा। यहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चन जो हैं वो यहाँ से अराइज हो सकते हैं दोस्तों, उनके बारे में भी अपन चर्चा करेंगे।
देखिए यहाँ से क्वेश्चन जो है वो कैसे कैसे बन सकते हैं, ये देखिए क्वेश्चन पैटर्न जो है वो कैसा बनेगा, यहाँ से क्वेश्चन पैटर्न जो है वो कैसा बनेगा दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन पैटर्न कैसा बनता है यहाँ से, तो वो देखिए टीट फिस्टुला को रिपेयर किया जाता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर नंबर वन ऑप्शन है हॉरिजॉन्टल मैट्रेस पैटर्न से, वर्टिकल मैट्रेस पैटर्न से, कसिंग पैटर्न से, पैटर्न से, या फिर या फिर लंबार्ड पैटर्न से, लंबार्ड पैटर्न से। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से, कई बार आया हुआ है। तो आपका आंसर जो है दोस्तों यहाँ पर सीधा सीधा आपका आंसर जो है वर्टिकल मैट्रेस पैटर्न आपका चला जाएगा। फिर अपन दूसरा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन कैसे अराइज होता है यहाँ पर। निम्न में से, निम्न में से कंटिन्यूअस सूचर पैटर्न है, निम्न में से कंटिन्यूअस सूचर पैटर्न है, निम्न में से कंटिन्यूअस सूचर पैटर्न है, कंटिन्यूअस सूचर पैटर्न है। ऑप्शन आपके पास में अराइज होता है यहाँ पर purse string pattern, B Lombard pattern, Lombard pattern, C horizontal pattern और डी वर्टिकल मैट्रेस पैटर्न।
तो दोस्तों अगर आपको जैसे मैंने बताया कि purse string, Lambert, horizontal, vertical mattress, आपने जो डिटेल से मैंने आपको बताया तो उसमें आपको बताया कि कंटिन्यूस पैटर्न के अंदर आपको नाम मिलेगा, पर्स स्ट्रिंग भी मिलेगा, लंबार्ड भी मिलेगा और हॉरिजॉन्टल पैटर्न भी मिलेगा, लेकिन वर्टिकल मैट्रेस नहीं मिलेगा। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमारे से, कंटिन्यूस सूचर पैटर्न है, निम्न में से कंटिन्यूस सूचर पैटर्न है। तो देखिए वर्टिकल मैट्रेस पैटर्न, जो मैट्रेस ये पैटर्न आता है ये तो कंटिन्यूस कभी नहीं बनता है, ये तो केवल और केवल इंटरप्टेड है, इंटरप्टेड पैटर्न है। अब ये आपका आंसर हो नहीं सकता, तो अब आपके तीन आंसर हो गए क्योंकि तीनों कंटिन्यूस आपने पढ़े हैं, कंटिन्यूस में पढ़े हैं, और ये दो जो है लंबार्ड और हॉरिजॉन्टल जो है ये दोनों आपके कैसे होते हैं, ये कंटिन्यूअस भी होते हैं दोस्तों और इंटरप्टेड भी होते हैं, दोनों होते हैं। लेकिन पर्स स्ट्रिंग पैटर्न जो होता है वो केवल और केवल कंटिन्यूअस ही होता है दोस्तों, कंटिन्यूअस ही लगता है, ये केवल कंटिन्यूअस ही लगता है, ये पैटर्न जो है केवल और केवल जो है कंटिन्यूअस ही लगता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जो दोस्तों वो जाएगा कौन सा, पर्स स्ट्रिंग पैटर्न। अगर ऑप्शन के अंदर यहाँ पर वर्टिकल मैट्रेस को अगर मैं हटा करके और यहाँ पर अगर मैं ऑल कर देता तो इसका, इसका आंसर जो है वो ऑल चला जाता दोस्तों। अगर वर्टिकल मैट्रेस की जगह मैं यहाँ पर डी ऑप्शन में ऑल देता तो ये ऑल आंसर इसका जा सकता था, लेकिन यहाँ पर वर्टिकल मैट्रेस मैंने दिया। वर्टिकल मैट्रेस हमेशा इंटरप्टेड होता है, कभी कंटिन्यूस नहीं लग सकता। लंबार्ड और हॉरिजॉन्टल जो है वो कंटिन्यूस भी लग सकते हैं और इंटरप्टेड भी लग सकते हैं, लेकिन केवल, केवल कंटिन्यूस पैटर्न ही कौन सा है यहाँ पर, वो है पर्सिस्टेंस पैटर्न जो है वो केवल और केवल कंटिन्यूस पैटर्न है। तो आपके आइडिया क्लियर हो जाना चाहिए कि कुछ सूचर पैटर्न ऐसे होते हैं जो कंटिन्यूस में भी हैं और कुछ इंटरप्टेड में भी हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना है दोस्तों। फिर अगर अपना अगला क्वेश्चन अपन देखें तो दोस्तों अगला क्वेश्चन अगर आप देखना चाहें तो इसमें है आपका हार्नियल, हार्नियल रिंग को बंद करने में कौन सा सूचर पैटर्न, कौन सा सूचर पैटर्न काम में लिया जाता है? तो आपके ऑप्शंस जो हैं दोस्तों, ऑप्शंस जो हैं वो यहाँ पर ये रहे, purse string pattern, purse string pattern, lock stitch pattern, lock stitch pattern, overlapping pattern, overlapping pattern, cussing pattern, cussing pattern. ठीक है, तो इस हर्नियल रिंग के लिए आपको बताया था कि हर्नियल रिंग को बंद करने में अपना जो आंसर आता है वो आता है दोस्तों, हर्नियल रिंग को बंद करने में अपना आता है ओवरलैपिंग पैटर्न, ओवरलैपिंग पैटर्न। लेकिन अगर डायफ्रामेटिक हर्निया की अपन बात करें, डायफ्रामेटिक हर्निया की बात करें तो इस केस में पैटर्न जो काम में लिया जाएगा वो लिया जाएगा लॉक स्टिच पैटर्न। फिर अपना अगला क्वेश्चन यहां पर बन सकता है दोस्तों, होलो ऑर्गन्स में कौन सा सूचर पैटर्न लगाया जाता है? अब यहां पर आपको ऑप्शन जो है उस पर चूज करना पड़ता है आपको। ऑप्शन एक है Lembert, Lembert pattern, cussing pattern, cussing pattern, vertical mattress pattern, या फिर ए एवं बी दोनों। तो दोस्तों अगर ऐसा लिखा हुआ आता है आपका ए और बी दोनों, तो आपको बताया कि होलो ऑर्गन्स की जो पहली जो लेयर, फर्स्ट लेयर जो लगती है हमेशा होलो ऑर्गन पर, तो वो पहली लेयर जो सूचर लगेगा वो लगता है लंबा पैटर्न से, और जो सेकंड लेयर जो सूचर लगेगा दोस्तों वो लगता है, सेकंड लेयर जो सूचर पैटर्न जो लगता है वो लगता है आपका कसिंग पैटर्न से। तो यहाँ पर आपके आंसर जो हैं वो दोनों चले जाएंगे, ए और बी दोनों। तो यहाँ पर सूचर पैटर्न से इस तरह से यहाँ पर आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। तो बिल्कुल आप सचेत रह करके आप यहाँ पर आपके कंसेप्ट अगर आपके क्लियर हैं तो कोई आंसर किसी तरह से पूछा तो आपको कोई गल-, उसमें कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अब दोस्तों अपन देखते हैं निडल के बारे में। तो अपन जो टाँका लगा रहे हैं उस टाँके के लिए अपने पास निडल चाहिए। निडल जो आती है वो दोस्तों दो तरह की आती है, एक तो आती है ट्रोमेटिक निडल और एक आती है एट्रोमेटिक निडल। तो जो ट्रोमेटिक निडल होती है, ट्रोमा, ट्रोमेटिक मतलब ट्रोमा करती है, मतलब काफी ज्यादा तीखी होती है, काफी ज्यादा चोट करती है, तो तीखी होती है। तो इसके अंदर सुई के आगे की कटिंग सरफेस पाई जाती है मतलब, और ये बिल्कुल ट्रायंगुलर होती है। इस सुई का जो पॉइंट होता है ये ट्रायंगुलर होता है, मोस्टली काफी तीखा होता है, ट्रायंगुलर होता है, त्रिकोणाकार होता है। तो ये जो ट्रोमेटिक है ये मोस्टली ट्रोमेटिक निडल जो है मुख्यतः स्किन के ऊपर टांके लगाने में काम में आती है, स्किन के ऊपर, त्वचा पर, या फिर अगर टिश्यू बहुत ज्यादा मोटा है, काफी ज्यादा डेंस टिश्यू है, डेंस फाइब्रस टिश्यू है, टिश्यू काफी मोटा है, टिश्यू काफी हार्ड है, जहां पर एट्रोमेटिक निडल नहीं जा पाती तो वहां पर ट्रोमेटिक निडल से टांका लगाया जाता है। एक होती है एट्रोमेटिक निडल दोस्तों, ये इसका जो एंड होता है, इसका जो पॉइंट होता है निडल का, ये जो पॉइंट होता है, ये बॉडी होती है, ये पॉइंट होता है, और ये इसकी आई होती है जहां से ये धागा निकालते हैं अपन, ठीक है, ये इसका पॉइंट है। तो जो ट्रॉमेटिक निडल होती है उसका बिल्कुल त्रिकोणाकार यहाँ पर बिल्कुल तीखा रहता है दोस्तों, और ये अपनी जो निडल होती है एट्रोमेटिक, तो दोस्तों एट्रोमेटिक जो निडल होती है इसका ये यहाँ पर बिल्कुल गोलाकार होता है। तो जो पॉइंट होता है इस निडल का, ये आई है जहां से धागा लगाया जाता है, ये बॉडी होती है, ये पॉइंट होता है। तो ये जो यहाँ पर इसका जो पॉइंट है ये बिल्कुल गोल होता है, राउंड शेप होता है, राउंड, और ये यहाँ पर जो है बिल्कुल तीखा ट्रायंगुलर, त्रिकोणाकार, ट्रायंगुलर होता है और तीखा होता है, और ये राउंड होता है मतलब गोल होता है। तो ये जो है एट्रोमेटिक निडल जो सॉफ्ट टिश्यू जो होते हैं उनके ऊपर टांका लगाया जाता है इससे, एट्रोमेटिक निडल से। जो सॉफ्ट टिश्यू होते हैं अपने बॉडी के विसरल्स ऑर्गन्स हैं, नर्व्स है, मसल्स हैं, इनके जो सूचर, मतलब आपको बॉडी के बाहर लगाना, मतलब त्वचा पर लगाना है या कभी कभी कोई हार्ड टिश्यू होता है वहां पर अगर आपको सूचर लगाना है तो ट्रोमेटिक निडल चाहिए। अदरवाइज आप बॉडी के अंदर कहीं पर भी, जैसे रूमन में, रेटिकुलम में, गर्भाशय में, मूत्राशय में, कहीं पर भी आपको सूचर लगाना होता है तो दोस्तों अपन एट्रोमेटिक निडल काम में लेते हैं। तो शरीर के अंदर यदि अपने को कहीं पर भी अपने को सूचर लगाना है तो दोस्तों अपन वहां पर एट्रोमेटिक निडल काम में लेते हैं। जैसे अगर अपन डायफ्राम के, डायफ्राम जो है मसल्स है, वहां पर अगर अपन टाँका लगाते हैं तो वहां पर भी ट्रोमेटिक निडल ही काम में आएगी, क्योंकि काफी तीखी और काफी सख्त मांसपेशी आती है तो वहां पर भी ट्रोमेटिक निडल काम में आएगी। तो ये दो तरह के निडल होते हैं, ट्रोमेटिक निडल और एट्रोमेटिक निडल। तो ये कुछ एक यहाँ पर पॉइंट्स बताए गए हैं आपके आ, याद करने के उद्देश्य से कि कौन कौन सा पैटर्न जो है कहाँ पर लगता है, ये आपको मैं बता चुका हूँ। फिर दोस्तों ये गांठ आती है कि जो सूचर पैटर्न आपने लगा दिया, लेकिन सूचर पैटर्न लगाने के बाद आपको गांठ लगानी पड़ती है धागे के, तो वो गांठ किस तरह से लगाई जाती है। तो गांठ कई तरह की होती है, उसमें आती है एक तो सिंपल नोट। सिंपल नोट मतलब सीधी, ये देख लीजिए आप, ये लो, ये सिंपल नोट बन गई, मतलब एक बार लगाई और एक बार दूसरी तरफ से धागा निकाल लिया, वो सिंपल नोट हो गई। ठीक है, ये सिंपल नोट है, हाफ हाफ नोट भी बोल सकते हैं इसको, हाफ नोट है मतलब केवल एक बार घुमाया आपने, ठीक है, धागे को केवल एक बार घुमाया, ये लो। पहली जो गांठ लगाते हैं अपन कहीं पर भी, जो पहली गांठ लगाते हैं वो सिंपल एक बार घुमा के छोड़ देते हैं। फिर दूसरी आती है ग्रेनी नोट। तो दोस्तों ग्रेनी नोट जो लगती है वो लगती है, इसमें दो बार लगती है, एक बार ये देखिए, ये एक बार लग गई, एक बार लगा दिया हाफ इंच उसी तरह से, लेकिन इसमें दूसरी बार एक बार और घुमाव आपको देना पड़ेगा, एक घुमाव आपको और देना पड़ेगा। ठीक है, इसमें खास बात यह है कि ये दूसरा पहला स्क्वायर है, ये दूसरा स्क्वायर है। अब ये जो एंड गया है इसका, ये देखिए, ये पहले इधर की तरफ से आया था और अब इधर की तरफ चला गया, तो अपोजिट साइड के अंदर जाता है। इसके जो सिरे जो जाते हैं वो देखिए यहाँ पर जैसे इधर घूम के आए थी, ये ये देखिए इधर घूम के आया। ग्रेनी नोट के अंदर क्या होता है, पहले ये गांठ लगा दिया आपने सिंपल हाफ इंच सिमिलर इसी तरह से ये लगा दी। आप जो दूसरी बार ये जो ये जो जाएगा ये घूम करके ये इधर गया है तो ये घूम करके वापस इधर जाएगा और ये जो है वो घूम के इधर जाएगा दोस्तों, तो अपोजिट साइड के अंदर जाता है। ये थोड़ा सा आपको ज़्यादा क्लियर तरीके से बताना पड़ेगा। ये पहली आपने नोट लगा दी और ये दूसरा घुमाव आपने दे दिया, ये देखिए, तो ये इधर घुमा था और फिर दूसरी बार इधर घुमा है, पहली बार इधर घुमाव आया था, दूसरी बार इधर घुमाव आया है, ठीक है। तो ये नोट होगी ग्रेनी नोट, जो कि मोस्टली बोरी के अंदर अपन लगाते हैं, तो ज्यादा मतलब नहीं है, ये ग्रेनी नोट है। फिर दूसरी जो नाट नोट आती है अपने पास में वो आती है स्क्वायर नोट या फिर रिफ नोट। बिल्कुल सिमिलर जो आपने देखा ग्रेनी नोट के अंदर, ये इस तरह से ये एक लगा दी हाफ इंच, एक गांठ लगा दी, फिर दूसरी गांठ अपन जो लगाएंगे तो उसमें ये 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 जो ये दोस्तों ये जो जा रहा है ये ये इधर जा रही है, ये वापस इधर की तरफ मुड़ेगी और ये इधर की तरफ मुड़ेगी। तो इसमें उसमें क्या हुआ, अपोजिट डायरेक्शन में मुड़ रहा था, उसमें जिस डायरेक्शन में, जैसे इस डायरेक्शन के अंदर ये जो इधर घूम रहा है तो फिर इसका एंड है वो वापस इधर की साइड में ही घूमेगा। मतलब जो एंड है वो पहली जो नोट लगी उसी की डायरेक्शन में ही घूमता है, जिस डायरेक्शन में पहले घुमा था उसी डायरेक्शन में वापस घूमेगा। तो ये होती है स्क्वायर नोट। और फिर आती है दोस्तों सर्जन नोट आती है। तो सर्जन नोट के अंदर थोड़ा सा अलग है। सर्जन नोट में क्या होगा कि ये गांठ आप लगाते हैं, एक बार आप घुमाएंगे, फिर आप दो बार घुमाएंगे, इसमें ये दो बार घूमती है। इसमें ए दो धागे जो लेते हैं, जिससे आपको बताऊं मैं, देखिए हाफ इंच क्या होती है, ये इस तरह से जो आपने लिया और ये ये जो गांठ लगा दी, ये क्या है दोस्तों, ये हो गई हाफ इंच, ये हाफ इंच या सिंपल नोट हो गई दोस्तों, ये ये सिंपल नोट हो गई, ठीक है। अब दूसरी नोट अपन बता रहे हैं आपको ग्रेनी नोट। ये पहला आपका स्क्वायर बन गया इसमें, फिर दूसरी जो नोट लगाएंगे उसमें क्या करते हैं अपन, ये देखिए ये जो एंड है उसको यहाँ डाला आपने, ये एंड जो है ये आपने डाला और ये बिल्कुल इधर निकल रहा था ये एंड, और ये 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 जो है ये क्या हुआ, इसको अपन ये देखिए ये एक नोट तो ये यहाँ पर लग गई, ए, एक, एक घुमाव यहाँ दे दिया और दूसरा घुमाव जो है ये देखिए, ये देखिए पहले अगर ये ऊपर की तरफ घूम रहा था, ये ये जो एंड है ये नीचे की तरफ से आया है, तो अब यहाँ पर ये देखिए ये ऊपर की तरफ चला जाएगा, तो ये येलो, ये हो गई कौन सी, ये हो गई अपनी ग्रेनी नोट जो अपन बोरी के लगाते हैं, ठीक है। फिर जस्ट सिमिलर इसी तरह की होती है इस ये स्क्वायर नोट। तो स्क्वायर नोट इसमें कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बस केवल घुमाव का अंतर रहता है। पहला ये ये इस तरह से पहली गांठ ऐसी कैसे लगाएंगे अपन, पहली गांठ ये दोस्तों ये ऐसी कैसी आपने लगा दी, और दूसरी गांठ जो है, दूसरी गांठ जो है ये वापस आ, ये ये दूसरी गांठ जो है ये वापस आपने लगा दी, येलो, ये दो गांठ लग गई येलो। तो ये बोरी के, ये जो है स्क्वायर नोट, ये काफी काम में ली जाते हैं, स्क्वायर नोट है सर्जरी के अंदर। फिर आएगी सर्जन नोट। तो दोस्तों सर्जन नोट कैसे लगती है ये मैं आपको बताऊं कि सर्जन नोट जो है उसमें आपने देखी है कि सर्जन नोट जो है वो कैसे लगेगी। यहाँ पर इन दोनों के अंदर अपने क्या ले गया, ए, एक ही गांठ लगाई पहले तक, ये ऐसे देखा, अब ये एक बार घुमा दिया, अभी आप वापस इसको एक बार दोबारा से निकाल दीजिए तो ये डबल घुमाव हो गए, तो ये दो बार, ये दो घुमाव लग गए यहाँ पर, तो डबल लग गया, मतलब ये हाफ इंच ये हो गई, हाफ इंच, और फिर दोबारा इसको घुमा दीजिए तो डबल हिच हो गई, तो ये होगी डबल बार लग गई। तो सर्जन नोट में ये नीचे दो बार लग गई और फिर ऊपर जो है फिर एक स्क्वायर ये डबल बार हो गई, और उसके बाद में फिर आप दोबारा इसके एंड को लीजिए और फिर एक गांठ ऊपर लगा करके और फिर आप यहाँ पर इसको बंद कर दीजिए। ये है आपकी सर्जन नोट। फिर आपकी डबल सर्जन नोट जो होती है, तो इसमें आपने देखा कि जो पैटर्न जो है वो डबल सिंगल का लगा घुमाया, ये देखिए दोस्तों ये दो बार घुमा दिया आपने इसको, ये दो बार घुमा दिया और फिर एक बार ऊपर की तरफ ये ये घूम गए, ठीक है। और डबल सर्जन नोट जो होती है इसमें क्या होता है दोस्तों, ये दो बार घुमा दिया आपने इसको, ये यहाँ पर दो बार घुमा दी और ऊपर भी आप इसको दो बार घुमा दोगे, आप ऊपर भी क्या करोगे, आप इसको दो बार घुमा दोगे डबल सर्जन नोट के अंदर, डबल सर्जन नोट के अंदर। अब ये देखिए दोस्तों ये दो बार घुमा दिया आपने और ऊपर भी फिर आप इसको दो बार घुमा देंगे आप इसको। तो ये थोड़ा सा डायग्राम जो है मेरे से सही बनता नहीं है एक्चुअली, तो ये आपको मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ कि ये कैसे लगेगी, डबल सर्जन नोट जो है वो कैसे लगेगी। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, वो ज़्यादा आपको स्ट्रेस देना नहीं है। तो डबल सर्जन नोट जो लगेगी ये आपके एंड्स हैं, ये एक बार एक बार घुमाया आपने और ये दो बार घुमा दिया आपने, डबल दो गांठ लगा दी। फिर ऊपर भी आप क्या करेंगे, ऊपर भी आप इसको दो बार घुमाएंगे, एक बार ये घुमाया, फिर एक बार ये घुमाया और फिर दोनों को एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में आप खींच लेंगे। तो ये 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 वापस ये डबल ये डबल लगे, ठीक है। तो डबल सर्जन नोट में डबल पैटर्न में लगेंगे, दो बार यहाँ घुमाते हैं और दो बार यहाँ घुमाते हैं, जबकि सर्जन नोट में दो बार यहाँ घुमाते हैं और एक बार ऊपर घुमाते हैं। इसमें एक बार यहाँ घुमाते हैं, एक बार यहाँ घुमाते हैं। तो इसमें डबल डबल का पैटर्न बनता है, इसमें डबल और सिंगल का पैटर्न बनता है। सर्जन नोट में डबल, सर्जन नोट में डबल डबल का पैटर्न बनता है। तो ये दोस्तों विभिन्न तरह की गांठें हैं ये। तो ये अपना आज का चैप्टर जो रहा सूचर पैटर्न और विभिन्न तरह की गांठें। कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं, बिल्कुल ईजी चैप्टर है आपका। सूचर पैटर्न जो है वो आपको पता होना चाहिए कौन सा सूचर पैटर्न जो है वो कहाँ पर लगाया जाता है। नेक्स्ट क्लास में अपन फ्रैक्चर के साथ हाजिर होते हैं। फ्रैक्चर एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एक क्वेश्चन वहाँ से आपके एग्जाम में जरूर रूप से आता है। तो अपन फ्रैक्चर का नेक्स्ट चैप्टर अपन आपको कंप्लीट करवाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।